गाइस इस टाइम मेरे पास है रेडमी का नोट 7 डिवाइस, जिसके अंदर मैं एम आई वाई पे बनी सबसे बेस्ट कस्टम रोम को यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि ये रोम एम आई वाई 12 पे बेस्ड है, लेकिन इसके अंदर एम आई वाई 14 के भी फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं और कुछ ऐसे फीचर्स जो कभी इंडिया के अंदर आए ही नहीं, सिर्फ चाइना में आए थे, वो फीचर्स भी आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलते हैं, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन गाइस आप एक बार अपनी स्क्रीन पर देखिए कितनी स्मूथनेस और कितने सारे आपको एनिमेशंस भी यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। बाकी इस टाइम मैं जो कस्टम रोम यूज़ कर रहा हूँ ये एक से डेढ़ साल पुरानी है, फिर भी आप इसकी सिक्योरिटी एप्लीकेशन देखिए फुल लेटेस्ट है, कोई भी आपको ओल्ड देखने के लिए नहीं मिलती। आप एक बार इस डिवाइस का फाइल मैनेजर देखिए, ये वाला फाइल मैनेजर कभी इंडिया के अंदर आया ही नहीं। बाकी आप इस रोम के अंदर जो ब्लोटवेयर्स है वो देखिए, कहीं पर भी आपको ब्लोटवेयर वगैरह देखने के लिए नहीं मिलते। मैं आपको दिखा दूं कि मैंने इस रोम को रूटेड भी कर रखा है। ये देखिए मेरे डिवाइस में जो मैजिस्क 26.3 वर्जन है वो सक्सेसफुली इंस्टॉलेड है। इसी के साथ गाइस मैं आपको इसके फीचर्स दिखाता हूँ। मैं सबसे पहले आपको सेटिंग्स के अंदर लेके चलता हूँ, माई डिवाइस में लेके चलता हूँ। तो इस टाइम में मेरा जो रेडमी का नोट 7S डिवाइस है उसके अंदर एम आई वाई 12.1 पर बेस्ड मैसिक की कस्टम रोम को यूज़ कर रहा हूँ और मैं आपको इसके सारे स्पेक्स वगैरह दिखा देता हूँ। तो गाइस सबसे पहले आपको इसके अंदर SIM, internet, wifi, hotspot, Bluetooth का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने मेरे डिवाइस में सिम को लगा रखा है और एकदम सक्सेसफुली ये वर्क कर रही है, आपको कोई भी बग वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता। उसके बाद में आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर जाके गाइस आप अपने डिवाइस में जो लॉक स्क्रीन के काफ़ी सारे फीचर्स है वो यूज़ कर सकते हो। जैसे कि देखिए एक ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ, पावर मेन्यू एक्सेस, यानी कि आपका जो पावर मेन्यू है इसका एक्सेस आपको लॉक स्क्रीन पे चाहिए या फिर नहीं, उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। इसी के अलावा आपको चार्जिंग एनिमेशन का ऑप्शन भी देखने को मिलता है कि चार्जिंग एनिमेशन आपको कैसी चाहिए चार्जिंग के टाइम पे। ये ऑप्शन भाई इंडिया के अंदर कभी आया ही नहीं, ये ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उस, उसके अलावा गाइस आपको आगे डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप जैसे ही जाओगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है मैक्सिमम ब्राइटनेस ऑन कॉल, यानी कि अगर आपको किसी की कॉल आती है तो आपकी जो ब्राइटनेस है वो एकदम मैक्सिमम हो जाएगी। उसके अलावा आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है कलर का, इसके अंदर आप जैसे ही जाओगे तो भाई ये देखो कलर कस्टमाइजेशन करने के भी आपको अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जो कि इंडिया के अंदर देखने के लिए नहीं मिलते। उसके अलावा गाइस आपको इसके अंदर डार्क मोड देखने को मिलता है, उसके अंदर भी एक अलग से ऑप्शन आता है adjust wallpaper to dark mode. भाई ये भी काफ़ी कमाल का फीचर, आप इसे एक बार ट्राई करके जरूर देखना। उसी के अलावा गाइस आपको यहाँ पर मेरे फेवरेट ऑप्शंस भी देखने को मिलते हैं, यानी कि फीचर्स देखने को मिलते हैं, वो है सिस्टम एनिमेशन के, यानी कि आपको अपने डिवाइस में जो सिस्टम है उसकी एनिमेशन कैसी चाहिए वो सारे ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। अगर आप इसे अपने डिवाइस में यूज़ करोगे तो आपको काफ़ी सारी एनिमेशंस वगैरह देखने के लिए मिलेगी। उसी के अलावा गाइस आपको कंट्रोल सेंटर का भी यहाँ पे ऑप्शंस वगैरह देखने को मिलते हैं कि आपको कंट्रोल सेंटर किस तरफ चाहिए, इस तरफ या फिर इस तरफ।
और उसके अंदर काफ़ी सारी जो कस्टमाइजेशंस होती है वो भी करने का ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अब गाइस आप एक बार कंट्रोल सेंटर को देखिए, ये वाला जो कंट्रोल सेंटर है ये कभी इंडिया के अंदर आया ही नहीं, ये सिर्फ चाइना के लिए था। यहाँ पर देखिए आपको ऊपर की तरफ तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं कि आपको अपने ऊपर की तरफ क्या देखना है। सबसे इंपॉर्टेंट तो आपने आज कितना डाटा यूज़ किया उसका ऑप्शन भी देखने को मिलता है, आज आप कितने कदम चले उसका ऑप्शन भी देखने को मिलता है, आपने अपने डिवाइस को आज कितने टाइम यूज़ किया उसका भी ऑप्शन आपको यहाँ पर ही देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। यानी कि गाइस इस कंट्रोल सेंटर के अंदर आपने आज कितना डाटा यूज़ किया उसका भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि इंडिया के अंदर कभी भी देखने के लिए हमें मिला ही नहीं। उसके बाद गाइस हम अगर हम आगे बढ़े तो आपको इसके अंदर साउंड का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर जाके आप अपने डिवाइस के साउंड वगैरह चेंज कर सकते हो, आप इसके बारे में जानते ही होंगे। उसके बाद गाइस आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, फिर आपको होम स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके अंदर सबसे बढ़िया ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ, वो आपको देखने के लिए मिलता है स्टैंडर्ड ऑप्शंस के अंदर। आप जैसे इसके अंदर जाओगे तो ये देखिए आपको काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इसके अंदर आपको ऐप वोल्ट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है कि आपको ऐप वोल्ट चाहिए या फिर गूगल डिस्कवर, ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद गाइस अगर हम आगे बढ़े तो आपको वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है। और हाँ गाइस इस डिवाइस के अंदर आपको जो लाइव वॉलपेपर्स है वो भी देखने के लिए मिलते हैं। मैं आपको एक बार अप्लाई करके दिखा देता हूँ। ये देखिए मैं अर्थ वाला अप्लाई कर लेता हूँ और अपने डिवाइस को ऑफ कर देता हूँ। तो ये देखिए हमारे डिवाइस में जो लाइव वॉलपेपर्स है वो भी सक्सेसफुली वर्क कर रहे हैं और ये देखिए फिंगरप्रिंट भी वर्क करता है। तो गाइस ये वाली चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। ये देखिए कितने अच्छे ये देखने में लगते हैं। उसके बाद गाइस मैं आपको आगे लेके चलता हूँ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर। इसके अंदर पासवर्ड वर्किंग है, फेस अनलॉक वर्किंग और फिंगरप्रिंट भी वर्किंग है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने यहाँ पे टच किया और भाई ये ओपन हो गया, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। उसी के अलावा आपको बैटरी का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर अल्ट्रा बैटरी सेवर मोड भी है, ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन भी है, बैटरी यूसेज वगैरह भी आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको नया लुक बिल्कुल देखने के लिए मिलता है। उसके बाद गाइस अगर हम आगे बढ़ें तो एडिशनल सेटिंग्स में चलते हैं। भाई इतनी सारी ऑप्शंस ना एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको कभी इंडिया के अंदर तो देखने के लिए मिले नहीं। Quick ball, notification light, button shortcut, full screen display, language वगैरह, क्लियर स्पीकर का भी ऑप्शन इस रोम के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद गाइस अगर हम आगे बढ़ें तो ये देखिए स्क्रीन टाइम का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि कभी इंडिया के अंदर आया नहीं। और भाई इसके अंदर जो फोकस मोड है ना, ये तो भाई लाजवाब है। इस फोकस मोड को ऑन करने के बाद चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, आप अपने डिवाइस को ऑन करके यूज़ नहीं कर सकते। काफ़ी कमाल का फीचर है। अगर आपको मोबाइल का एडिशन हो रहा है, मतलब कि एडिशन लग रहा है भाई, तो ये काफ़ी कमाल का है। उसके बाद गाइस आपको कुछ और फीचर्स वगैरह देखने के लिए नहीं मिलते। बाकी गाइस आप इस डिवाइस में जो एनिमेशंस वगैरह है वो एक बार अपनी स्क्रीन पे देख लीजिए, कहीं पर भी भाई कोई लैग वगैरह कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता। ये देखिए सब एकदम अच्छे से चल रहा है। बाकी मैं इसको दिखा दूं, ये देखिए सुपर लाइव वॉलपेपर भी सक्सेसफुली वर्किंग है। मैं आपको मैजेस को ओपन करके दिखा देता हूँ, मैजेस के अंदर भी आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिल रही। बाकी गाइस ये देखिए मैं कब से इस वीडियो को बना रहा हूँ, मैं आपको रिसेंट की एप्लीकेशंस दिखाता हूँ। गैलरी के एप्लीकेशन भाई अभी तक ऑन है। मैं आपको इसके अलावा और भी ओल्ड एप्लीकेशंस वगैरह दिखा देता हूँ, जैसे प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। भाई प्ले स्टोर क्रैश कर गया, पर भाई ज़्यादातर जितनी भी एप्लीकेशंस है वो रिसेंट के अंदर रह जाती है और अच्छी तरीके से वर्क करती है। इसी के अलावा गाइस मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ कि इस कस्टम रोम के अंदर आपको नीचे की तरफ सर्च बार का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि भाई कभी इंडिया के अंदर आया ही नहीं। और इसी के साथ में जो आपको थीम स्टोर है वो चाइनीज़ थीम स्टोर देखने को मिलता है, यानी कि भाई आपको थीम के अंदर इंपोर्ट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है और काफ़ी औसम औसम थीम्स वगैरह भी देखने को मिलती है। लाइव वॉलपेपर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि गाइस आपको एक चाइनीज़ रोम इंग्लिश के साथ में और हिंदी वर्जन में ये देखने को मिलती है, जो कि अगर आप अपने रेडमी के नोट 7 डिवाइस में एक बार यूज़ करोगे ना तो इसको कभी आपको छोड़ के जाने का मन ही नहीं करेगा। बाकी इसके अंदर आपको मी का कैमरा भी देखने को मिलता है जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। ये देखिए कहीं पर भी आपको क्रैश वगैरह की प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलती। स्लो मोड है वो भी बिल्कुल अच्छे से वर्क करता है। तो गाइस आज की इस कस्टम रोम के बारे में मैं आपको इतना ही बताना चाहूँगा। अगर आपको ये कस्टम रोम अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। बाकी गाइस अगर आपको इस कस्टम रोम को यूज़ करना है, इंस्टॉल करना है, तो इसको डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसको अपने डिवाइस में कैसे इंस्टॉल करना है उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।